हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम इस तरह के कंगन घर पर कैसे बना सकते हैं आज की वीडियो में हम केमिकल के कंगन बनाने जा रहे हैं इन्हें बनाने के लिए हम एक polytheem में सबसे पहले दोनों chemical को बराबर मात्रा मिलेंगे, और फिर उसने golden color की परत, और पीला color add कर देगे, color add करने के बाद सब को अच्छी तरह मिला लेंगे, और 10-15 minute के लिए set होने के लिए रख देंगे. अब हम newspaper की help से किसी pipe के उबर rings को fix कर, देंगे हम दो rings को एक साथ fix करना है, और दोनों rings के बीच hole बनाना है. 15 minute हो चुके है हमारा chemical set हो चुका है. अब हम chemical की polytheem को cut करके pipe को गुमादे हुए rings के उबर chemical लगाएंगे. आप लोग देख सकते हैं आपको भी ठीक इसी तरह chemical लगाना है. Chemical लग जाने के बाद हम एक stick की help से chemical को set करेंगे. हमें हमेशा pipe को घुमाते होई chemical set करना है. आप लोग भी ठीक इसी तरह chemical set कर लीजिए. अब हम कंगन के उपर flower वाली design लगाएंगे. हम दो कंगन एक साथ बनाएंगे. अगर हम एक कंगन में उपर की sign flower लगा रहे हैं तो दूसरे कंगन में उसके अपोज़र निची की sign flower लगाएंगे. फ्लावर लग जाने के बाद हम पाइप को घुमाते हुए colden नग लगाना स्टार्ट करेंगे. अब हमें colden नग भी ठीक इसी तरह से लगाना है. दोनों कंगन एक साथ बनाकर तयार करने हैं. sign golden नग लग जाने के बाद हम पाइप को अपोज़र खुमाकर दूसरी sign golden नग लगादा कर कंगन तियार करने हैं. टीक स्टिक की हल्प से फ्लावर और नग को अंदर दबाते हुए कंगन की finishing कर लिंगी फिन निशिंग हो जाने के बाद कंगन को एक से दू घंटी के लिए पाइप को खुमाते हुए सुखा लिंगित गित थैंक्यू फोर वाचिंग.